Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, सुप्रीम कोर्ट में रिजर्वेशन के रिगार्डिंग केस की हियरिंग कंप्लीट हो चुकी है और उसका डिसीजन आज यानी सेवन्थ ऑफ जनवरी 22 को आ जाएगा। ये केस आज सप्लीमेंट्री लिस्ट में सीरियल नंबर 1501 पर ऑर्डर के लिए लिस्टेड है। कहने का मतलब यह है कि इस केस पर आज कोई सुनवाई नहीं होगी, बस अभी तक की सुनवाई के अकॉर्डिंग जजमेंट सुनाया जाएगा। अब सभी के मन में एक ही प्रश्न है कि आखिर ये डिसीजन कब तक सुनाया जाएगा, तो ये सुप्रीम कोर्ट पर डिपेंड करता है। हो सकता है शुरू में इसी डिसीजन को सुना दिया जाए या फिर सभी फ्रेश केसेज की सुनवाई के बाद आफ्टरनून में ये डिसीजन सुनाया जाए। लेकिन आज के दिन चार बजे से पहले पहले, कोर्ट क्लोज होने से पहले आपको डिसीजन सुनने को मिल जाएगा। अब हमारे मन में एक ये उत्सुकता रहती है कि आखिर ये डिसीजन क्या हो सकता है। तो बच्चों, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन किसी भी केस में ऑर्डर और जजमेंट के रूप में होता है, मतलब जजमेंट फाइनल होता है जिसमें केस को वहां पर ही क्लोज कर दिया जाता है, फर्दर वो लिस्टेड नहीं होता है, मगर ऑर्डर में किसी पार्टी को ऑर्डर दिया जाता है और केस को आगे प्रोसीड किया जाता है। तो रिजर्वेशन का जो ये केस है इसमें आज ऑर्डर दिया जाएगा, मतलब कि इसमें एमसीसी को फर्दर Counseling Start करने के लिए ऑर्डर दिया जा सकता है और रिजर्वेशन के रिगार्डिंग हियरिंग आगे भी चल सकती है। हम ये तो नहीं बता सकते कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, अभी सुप्रीम कोर्ट क्या ऑर्डर देने वाला है, लेकिन आर्ग्यूमेंट के अनुसार ये आइडिया लगा सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा एमसीसी को Counseling Start करने का आदेश दिया जाएगा और all india quota में 27% ओबीसी और 10% ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन लागू हो सकता है। अब इसमें हम, अ, ये ऐसा आर्गुमेंट के अकॉर्डिंग ही माना जा रहा है, बाकी तो आज चार बजे से पहले पहले ये डिसीजन आ ही जाएगा और यह भी तय है कि अब Counseling जल्दी Start हो जाएगी एक दो दिन के अंदर ही। अब सवाल ज्यादातर स्टूडेंट का यह रहता है कि आखिर कल ही ये डिसीजन क्यों नहीं सुनाया गया, डिसीजन रिजर्व क्यों रखा गया है। तो बच्चों, जो काफी लंबे केस चलते हैं उसका डिसीजन कई पेजेज में होता है, उनको टाइप करने के लिए समय लगता है, उस ऑर्डर की कॉपी दोनों पार्टियों को देनी होती है। इसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट या अन्य किसी कोर्ट में जब सुनवाई चलती है तो पहले के केस को कोर्ट किया जाता है, उनको क्रॉस चेक किया जाता है, तो इस प्रकार से कोर्ट में काफी समय लगता है एक डिसीजन को तैयार करने के लिए। तो इसी वजह से ये कल डिसीजन दिया नहीं गया। हो सकता है कि इसको आज फर्स्ट में सुनाया जाए या फिर इसको आखिर में शाम चार बजे से पहले पहले सुनाया जाए। तो ये एक इसके बारे में अपडेट था रिजर्वेशन के केस के बारे में और एमसीसी की Counseling के बारे में। तो ये अभी क्लियर हो चुका है कि एमसीसी की Counseling अभी एक दो दिन के अंदर ही Start हो जाएगी। तो देखते हैं आगे क्या अपडेट रहता है। जो भी अपडेट रहेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।